Oh thank you, thank you.
तालियां।
एक बात सुनो।
क्या भाई क्या?
एक बात सुनो।
क्या भाई क्या?
बच्चों के दुश्मन उनके माँ बाप।
कौन है कौन? हाय रे हाय।
हमें घूमने से रोके।
हाय रे हाय।
मेरी पहनने से रोके।
हाय रे हाय।
मेरी पहनने से रोके।
हाय रे हाय।
बात पे टोके। बाहर जाने से रोके।
केक खा रही है, चम्मच के साथ केक खा रही है। अरे उम्र है तेरी केक खाने की। भाइयों और बहनों,
यहाँ बहन कौन है तुम्हारी?
चंद्रमुखी, चंद्रमुखी मत कर मुझे दुखी, मान जा इनकी मांगे, मान जा मेरी अनारकली, मेरी छप्पन छुरी।
ऐसी बेहुदा शर्तें मैं कैसे मान लूं?
अरे जरा सोच, मैं नेता आदमी हूँ, शहर में लोग इज्जत करते हैं मेरी, एक दूसरे को नसीहत देते हैं कि नेता हो तो तेजेश्वर राज विद्रोही जैसा, और आज उसी के घर के सामने विद्रोह, और वो भी उसकी बेटियों की तरफ से। हे भगवान!
मम्मी डैडी हाय हाय, मम्मी डैडी हाय हाय। आज ना तो कोई बंगले के अंदर जा सकता है और ना कोई बंगले से बाहर आ सकता है।
आज तो आपको हमारी लाश पे से गुजरना पड़ेगा।
हाँ।
अरे ये सुनो, ये सब क्या हो रहा है?
दिखाई नहीं देता? ये कोई नाटक नहीं है,
माँ बाप के खिलाफ बगावत का बिगुल है,
हड़ताल है, आंदोलन है।
अरे मेरी प्यारी भांजियों, जरा मेरी बात तो सुनो, मुझे अंदर तो जाने दो।
कैसी भांजी और कैसा मामा?
अब तो सिर्फ एक ही बात है, तेजेश्वर राज विद्रोही हाय हाय, तेरा विद्रोही हाय हाय, मम्मी डैडी हाय हाय, तेरा विद्रोही हाय हाय।
दीदी ये सब क्या हो रहा है?
अरे देखो ना सूरज, लड़कियां हड़ताल करके बैठी हैं और ये कह रहे हैं उनकी शर्तें मान लो।
है? क्यों मान लो भाई?
क्यों मान लो? अरे नहीं मानेंगे तो मेरी बदनामी हो जाएगी।
इन्हें तो अपनी कुर्सी की पड़ी है और ये सारा इन्हीं का कसूर है। ना ये राजनीति में होते और ना लड़कियों का आइडिया होता हड़ताल का। देखती आ रही है ना बचपन से, बाप हर नुक्कड़ पर हर चौराहे पर तंबू गाड़ कर बैठ जाते हैं।
देखो चंद्रमुखी, अभी उनकी मांगे हम मान लेते हैं, फिर कहेंगे कौन सी मांगे और हमने कब मानी थी। <laughs>
तुम ही कर दो झूठी। हाँ मैं ना करूंगी। एक बार छूट मिल गई तो ऐसी बदनामी होगी, काला कौवा भी नहीं आएगा खिड़की पर शादी का रिश्ता लेकर।
हाँ <laughs> ये ठीक है, अभी उनकी शर्तें मान लेते हैं, फिर लड़के ढूंढकर जल्दी से उनकी शादी करवा देते हैं, सर से बोझा भी हट जाएगा। <laughs>
जल्दी शादी करवाओगे ना?
अरे यस, मेरी फूलमती, मेरी कश्मीर की कली।
चलो चलो चलो।
चलो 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 चलो।
अरे तो ठहर जा, उनको मानना ही पड़ेगा।
चलो यार, लड़कियां लड़कियां, हमें तुम्हारी मांगे मंजूर है।
हाँ
ये लो।
ये क्या है? हाँ मांगे।
मांगे हैं, ये लीजिए, पेन है, साइन कीजिए।
ये क्या है? हाँ पेन, साइन करो चंद्रमुखी, भाइयों और बहनों साइन करो, साइन करो।
फैंटास्टिक!
Yeah!
ये
ये रुमाल किस लिए?
रुमाल? ये रुमाल नहीं है मम्मी, ये मॉडर्न जमाने के दो कपड़े हैं। इन्हें अपने हाथों से हमें पहनने को दीजिए।
अच्छा,
इतने छोटे कपड़े तो जब ये पैदा हुई थी तब भी नहीं पहनाए थे इन्हें।
पहना दे चंद्रमुखी, पहना दे, मैं इनकी शादी करवा दूंगा।
अरे मेरे पैर पे क्यों?
Come on, girls!
कमाल हो गया। अजी पूरा साल मैंने अपने बेटे पर मेहनत की, उसे पढ़ाया, उसे लिखाया, उसकी ट्यूशन पर रुपया खर्च किया, उसे बादाम का दूध पिलाया, तब जाकर मुझे मेरी मेहनत का फल मिला। लेकिन दूसरे बाप अपने बच्चों पर मेहनत नहीं करते, उन्हें बादाम का दूध नहीं पिलाते, उन पर रुपया खर्च नहीं करते, तो भला उनका बेटा फर्स्ट कैसे आ सकता है?
हर बच्चे को आपके जैसा बाप मिलना चाहिए।
दोबारा कहिए।
हर बच्चे को आपके जैसा बाप मिलना चाहिए।
अरे दीनानाथ जी, अरे यार आज का अखबार तो देखो, इसमें तो कहीं भी आपके बेटे का फोटो नहीं छपा है। सिर्फ एक ही फोटो छपा है, वो भी मशहूर मुजरिम कर्नल चिकारा का।
अरे पुराना अखबार होगा यार।
दीनानाथ जी आज ही का है।
<laughs> नकली होगा यार।
अरे नहीं भाई, मैं टाइम्स ऑफ इंडिया के दफ्तर गया था, वहीं से आ रहा हूं और उसमें तुम्हारे बेटे का फोटो नहीं छपा है।
अभी मत खाना, तुझे मेरे बेटे की कसम है, अभी मत खाना। एक मिनट। हेलो प्रिंसिपल साहब, मैं दीनानाथ बोल रहा हूँ।
आपका बेटा फेल हो गया है।
<laughs> Good, very good, very good. ओह, तो नाश्ता मुंह में घुसेड़ा जा रहा है। मैंने मना किया था कि घर में चूल्हा नहीं जलेगा।
अजी देखो ना, जला भी तो नहीं।
काजू किशमिश, तुम लोग मुझे मार डालोगे, मुझे बर्बाद कर दोगे।
तो खा लो ना सर।
हाँ, जब भी करोगी खर्चे की बात करोगी। जहर क्या मुफ्त में मिलता है? बाजार से खरीदा जाता है, उसके लिए पैसा कहां से लाऊंगा? और मरूंगा, लेकिन मरने से पहले उस कमबख्त को मारूंगा। उसने मेरी जिंदगी दुश्वार कर दी है। तुम दोनों माँ बेटे मिलकर मुझे तबाह कर दोगे, मुझे फुटपाथ पर ला दोगे।
अजी दीवार और छत न हो तो ये घर किसी फुटपाथ से कम है क्या? देखो तो सही, कूड़ा कचरा तो फुटपाथ की तरह भरा है।
शादी से पहले तो जैसे ताजमहल में रहती थी, मेरा मुंह मत ज्यादा खुलवाओ। ये क्या था?
काजू।
काजू ऐसा होता है?
मालको, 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 जल्दी चलो जल्दी, छोटे मालिक ऊपर से कूद कर जान दे रहे हैं।
नहीं, मेरे लाल।
सच, भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं।
भले वालों, नाक कटवा कर जीने की मेरी आदत नहीं है। मेरे साथ भारी साजिश की गई है, भारी चाल चली गई है मेरे साथ। नकली अखबार छपवा कर मेरे ही घर भेज दिया।
चल।
मैं समझा मैं पास हो गया और मैंने पार्टी दे दी। पार्टी में मुझे पता चला मैं तो फेल हो गया।
विकास, नहीं नहीं मेरे बच्चे,
नहीं माँ, तू बीच में मत आ माँ, माँ तो नहीं, हट जा, मर जाने दे मुझे माँ।
नहीं विकास
नहीं माँ, छोड़ दे मुझे। भगवान मैं आ रहा हूँ।
अरे अपनी माँ की बात मत सुन, इसका तो दिमाग खराब हो गया है, अपना भला बुरा नहीं समझती। कूद जा, कूद जा, अगर कूद के नहीं मारा तो तलवार से तेरे टुकड़े टुकड़े कर दूंगा।
अरे मालको,
अरे हाँ
हाँ पिताजी, अब तो मेरी शांति हो जाएगी। देशवासियों, मैं जा रहा हूं।
हाँ,
नहीं, नहीं, तुझे मेरी कसम, नहीं ऐसा मत कर, मेरी कसम बेटा।
अरे तू इससे भी बड़ी मेरी दुश्मन है। अच्छा खासा नीचे मरने के लिए आ रहा था लेकिन रोक दिया। तुझे मेरी कसम।
तुम चुप रहो जी। एक तो मेरा बेटा वैसे ही परेशान है, मुझे तो ये नकली अखबार छपवाने की चाल तुम्हारी ही लगती है। तुम ही चाहते हो कि मेरा बेटा कहीं मुंह दिखाने के लायक न रहे। ठीक है, चली जाऊंगी, अपने बेटे को लेकर मैं के चली जाऊंगी।
अरे 20 साल से कहती है मैं क्या चली जाऊंगी, मगर जाती नहीं है। झूठी, कभी तो अपनी बात पर कायम रहा कर। मुंशी जी,
हाँ हाँ रहूंगी। चल बेटा, जल्दी चल।
अरे चली जाएगी तो दो लोगों की दो वक्त की रोटी बच।
मालको, मालको आपसे छोटा सा काम था जी।
नहीं है पैसे, जाओ।
मेरा भतीजा हरियाणा से आया है, उसका एडमिशन करवाना है। अगर आप प्रिंसिपल से बात करते तो काम हो जाएगा जी।
मुंशी जी, बुढ़ापे में आपकी अकल सठिया गई है। अरे मैंने अपने बेटे को पढ़ाया तो क्या फर्क पड़ गया उसको? इससे अच्छा किसी दुकान धंधे में लगा दीजिए, दो वक्त की रोटी कमाएगा और बिगड़ेगा भी नहीं।
नहीं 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 मालको, मेरा भतीजा तो बड़ा सीधा सच्चा शरीफ बच्चा है और फिर वो ऐसी हरकतें नहीं करता और पढ़ने में भी बड़ा तेज है जी।
देखो जी, मेरा फर्ज तो समझाना मैंने समझा दिया, आगे आपकी मर्जी। हाँ ठीक है, आप प्रिंसिपल को बोल दूंगा। क्या नाम है उसका?
सुनील चौधरी।
कहाँ का चौधरी?
सुनील चौधरी मालको, बड़ा सीधा सच्चा बच्चा है जी।
कौन हो तुम?
रिश्ते में तो हम तुम्हारे बाप लगते हैं, नाम है शहंशाह।
शहंशाह के बच्चे, तुझे मालूम नहीं यहां बिना इजाजत आने वाले चलकर आ तो जाते हैं, लेकिन जाने के लिए उनको अपने पांव नहीं, इसका सहारा लेना पड़ता है।
ओए कंजरा खोतिया बांदरिया, की करता, उठ वे उठ।
ताऊ जी, आप भी ऐन वक्त पे उठाते हैं। आज तो मैं मुख्तार सिंह को मार ही देता।
मारपीट के अलावा भी कुछ सूझता है तेरे को? सपने में भी मारपीट करता है। देख, 3 दिन में 3 रजाइयां फाड़ चुका है, 3 रजाइयां। ये मारपीट का भूत कब तेरा पीछा छोड़ेगा रे?
ताऊ, मैं का किसी से लड़ता हूं? वो क्या है, मुझसे गलत बात बर्दाश्त नहीं होती, लोग ही आके मुझसे लड़ते हैं। अब उसका जवाब तो देना पड़ेगा ना, वरना लोग क्या कहेंगे। और फिर आपकी इज्जत का ख्याल तो रखना पड़ेगा ना।
मेरी इज्जत, तुझे अपने माँ बाप की इज्जत का भी ख्याल नहीं है। प्रोफेसर को मारता है, प्रोफेसर को मारता है। तूने प्रोफेसर को क्यों मारा? उसने तुझे कॉलेज से बाहर निकाल दिया।
ये तो नाइंसाफी है, ये तो नाइंसाफी है। आप ये जानते हैं कि मैंने प्रोफेसर को मारा, मगर ये नहीं जानते कि मैंने प्रोफेसर को क्यों मारा। पूछो क्यों मारा, पूछो पूछो पूछो।
क्यों मारा?
हाँ, अब सुनिए, इम्तिहान चल रहे थे, सारा हॉल नकल कर रहा था, सारे स्टूडेंट्स। अब ये गलत बात है ना ताऊ?
हाँ।
अब जब स्टूडेंट्स नकल करेंगे तो उन्हें ज्यादा नंबर मिलेगा, और मुझ जैसे सीधे साधे होनहार स्टूडेंट, पढ़ने लिखने वाले को कम नंबर।
हाँ।
बस यही बात तो मैं प्रोफेसर को समझा रहा था।
ओ।
समझने के बजाय वो उल्टा मुझ पर चढ़ बैठा, तो मैंने मारा उसे। मैंने ठीक किया ना ताऊ?
हाँ। नहीं नहीं, तू मुझे अपनी बातों में नहीं बढ़ा सकता है, क्योंकि तेरे माँ बाप ने तेरी जिम्मेदारी मुझे सौंपी है। क्योंकि हरियाणा में तो ऐसा कोई कॉलेज बचा नहीं जहां पे तू मारपीट की वजह से निकाला नहीं गया हो। ये बंबई है पुत्रा, बंबई। यहाँ एडमिशन बड़ी मुश्किल से मिलता, बड़ी मुश्किल से मिलता है। मेरे मालका ने दिलवाया, मेरे मालका ने। आज से तू मारपीट कभी नहीं करेगा, कसम खा।
ठीक है, नहीं करूंगा।
ऐसे नहीं, मेरे सर पे हाथ रखकर कसम खा कि तू आज से मारपीट कभी नहीं करेगा। मेरी जान की कसम खा।
क्या कह रहे हो ताऊ, मेरी जुबान पे भरोसा नहीं?
जबान पे है पर तेरे हाथ पांव पर भरोसा नहीं है। तू खा कसम।
ठीक है, आपकी कसम।
शाबाश मेरा बच्चा।
मगर ताऊ, कोई खुद आके मुझसे झगड़ा करे तो?
<laughs> उसका इलाज है मेरे पास। अब तेरे नाल कोई झगड़ा नहीं करेगा मुंडिया। एक मिनट।
ताऊ मैं लल्लू लग रहा हूं।
<laughs>
ये नहीं,
मेरे लल्लू को किसी दिन नजर ना लगे रे।
नजर उठेगी नहीं तो लगेगी कहां से?
ओ साइकिल जैसी चीज है ना, उसे ले जा।
अरे बाप रे, नहीं ताऊ, मैं पैदल ही चला जाऊंगा, पैदल ही चला जाऊंगा ताऊ।
नहीं, उसे ले जा, वो साइकिल तेरे लल्लूपन पर चार चांद लगा देगी। कॉलेज जा।